प्रेदितों के कामों का वर्णन सत्रवह अध्याय फिर वे अमफी पुलिस और अपुलोनिया होकर थिसलूनी के में आए जहां यहुदियों का एक आराधना लै था और पॉलूस अपनी रीती के अनुसार उनके पास गया और तीन सब्द के दिन पवित्र शास्त्रों से उनके साथ विबाद किया और उनका अर्थ खोल खोल कर समझाता था कि मसी को दुख उठाना और मरे हुँँ में से जी उठना अवश्य था और यही ईश्यू जिसकी मैं तुम्हें कथा सुनाता हूँ मसी है उनमें से कितनों ने और भक्त युनानियों में से भहतेरों ने और साथ में लिया और भीड लगा कर नगर में खुलर मचाने लगे और यासोन के घर पर चढ़ाई करके उन्हें लोगों के सामने लाना चाहा और उन्हें ना पाकर वे यह चिलाते हुए यासोन और कितने और भाईयों को नगर के हाकिमों के सामने खीच लाए कि ये लोग जिन उन्हों ने लोगों को और नगर के हाकिमों को यह सुना कर घबरा दिया और उन्हों ने यासोन और बाकी लोगों से मुचलका लेकर उन्हें छोड़ दिया। और प्रति दिन पवित्र शास्त्रों में ढूरते रहे कि ये बाते योही हैं कि नहीं। सो उन्हें से भहुतों ने और युनानी कुलीन स्त्रियों में से और पुर्शों में से भहतेरों ने विश्वास किया। किन्तु जब थिसलूनिके के यहुदी जान गए कि पॉलुस बिरिया में भी परमेश्य का वचन सुनाता है, तो वहां भी आकर लोगों को उसकाने और हल्चल मचाने लगे, तब भायों ने तुरंत पॉलुस को विदा किया कि समुद्र के किनारे चला जाए, परंतु सिलास औ तिमुथियूस वही रह गए, पॉलुस के पहुचाने वाले उसे अथेने तक ले गए, और सिलास और तिमुथियूस के लिए यह आग्या लेकर विदा हुए कि मेरे पास बहुत शीख्र आओ, जब पॉलुस अथेने में उनकी बाट जो रहा था, तो नगर को मूर्तों से देखकर उसका जी जल गया, सुवे आराद नाले में यहुदियों और भक्तों से और चौक में जो लोग मिलते थे, उनसे हर दिन वाद विबाद किया करता था, तब इपिकूरी और स्तोई की पनितों में से कितने उससे तर्क करने लगे, और कितनों ने कहा, यह बकवादी क क्या कहना चाहता है, परंतु औरों ने कहा, वह अन्य देवताओं का परचारक मालूम पड़ता है, क्योंकि वह इश्यू का और पनुर्थान का सुसमचार सुनाता था, तब वे उससे अपने साथ अरियू पगुस पर ले गए और पूछा, क्या हम जान सकते हैं कि यह है नय अथेनवी और परदेशी जो वहां रहते थे, नई नई बातें कहने और सुनने के सिवाए और किसी काम में समय नहीं बिताते थे, तब पालुस ने अरियू पगुस के बीच में खड़ा होकर कहा, हे अथेने के लोगो, मैं देखता हूँ कि तुम हर बात में देवताओं के बड़े मानने वाले हो, क्योंकि मैं फिरते हुए तुम्हारी पूजने की वस्तुओं को देख रहा था, तो एक ऐसी वेधी भी पाई, जिस पर लिखा था कि अंजानने इश्वर के लिए, सो जिसे तुम बिना जाने पूजते हो, मैं तुम्हें उसका समचार सुनाता जिस परमेश्वर ने पृत्वी और उसकी सब वस्तुओं को बनाया, वह स्वर्ग और पृत्वी का स्वामी होकर हाथ के बनाए हुए मंद्रों में नहीं रहता, न किसी वस्तुओं का प्रयोजन रखकर मनुश्यों के हाथों की सेवा लेता है, क्योंकि वह तो आप ही सब क जीवन और स्वास और सब कुछ देता है। उसने एक ही मूल से मनुश्यों की सब जातियां सारी प्रत्वी पर रहने के लिए बनाई हैं और उनके ठराय हुए समय और निवास के सिवानों को इसलिए बांधा है कि वे परमिश्वर को ढूणें, कदाचित उसे टटोल कर पा जा जैसे तुम्हारे कितने कवियों ने भी कहा है कि हम तो उसी के वंश भी हैं। सो परमेश्वर का वंश होकर हमें यह समझना उचित नहीं कि इश्वरत्व सोने या रूपे या पत्थर के समान हैं जो मनुश्व की कारीगरी और कल्पना से गढ़े गए हों। इसलिए परमे जिसमें वह उस मनुश के द्वारा धर्म से जगत का नयाय करेगा जिसे उसने ठहराया है और उसे मरे हों में सिजिला कर यह बात सब पर प्रमानित कर दी है। मरे हों के पनुरत्थान की बात सुनकर कितने तो ठटा करने लगे और कितनों ने कहा यह बात हम तुछ से फिर पॉलुस उनके बीच में से निकल गया। परंतु कई एक मनुश उसके साथ मिल गए और विश्वास किया जिन में दिवनुसियूस, अर्यूपगी था और दमरिस नाम एक स्क्री थी और उनके साथ और भी कितने लोग थे।